अगर आप कोई ऐसे डिज़ाइन ढूंढ रहे हैं जो सिंपल हो, इजी हो और दिखने में beautiful हो और क्विक भी हो, तो ये डिज़ाइन आपके लिए है। वैसे ये मेरे subscriber की रिक्वेस्ट है, उसने मुझे बनाने के लिए कहा है। तो सबसे पहले thread अटैच करेंगे। मैं सिल्क crochet thread यूज़ कर रही हूँ और 0.95 mm का स्टील crochet हुक है। तो thread अटैच किया मैंने। अब बेसलाइन बनाएंगे रॉन्ग साइड पे फैब्रिक के, चेन टू सिंगल crochet से, चेन टू सिंगल crochet. इस तरह से बेसलाइन कंप्लीट करेंगे। ये देख सकते हैं कि एकदम स्ट्रेट मैंने बेसलाइन नहीं बनाई है, थोड़ी सी एक कर्व है, करीब करीब थोड़ा बनाया है मैंने। अब टू चेन्स बना के इसे टर्न करना है, वन टू, और ये रॉन्ग साइड है फैब्रिक का। अब हम राइट साइड पे आ जाएंगे। चेन टू बना के मैंने टर्न किया। अब इसे रैप करेंगे और फर्स्ट स्पेस में जाकर हाफ डबल crochet बनाएंगे। हाफ डबल crochet में तीनों में से निकाल देते हैं, तीनों लूप में से एक साथ, इस तरह से। अब चेन फोर बनाएंगे, वन टू थ्री फोर, और ये जो गैप बना है हाफ डबल crochet का, इसमें हुक इंसर्ट करते हुए एक सिंगल crochet बनाएंगे। तो इस तरह से चेन फोर का पिकॉट बन जाएगा। फिर से रैप करेंगे, नेक्स्ट स्पेस में हुक इंसर्ट करेंगे और तीनों उसमें से लूप में से निकाल देंगे इस तरह से। फिर से रिपीट करेंगे, चेन फोर, और ये जो गैप बना है हाफ डबल crochet का, इसमें सिंगल crochet. तो इस तरह से एक फर्स्ट बेस लाइन बनाई और सेकंड पिकॉट स्टिच से हम ये डिज़ाइन बना रहे हैं। तो फिर नेक्स्ट स्पेस में half double crochet, chain four, ये गैप में हुक इंसर्ट किए, सिंगल crochet. तो इस तरह से रिपीट करते जाएं और ये डिज़ाइन कंप्लीट करें।